नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पे। आज मैं आप लोग के साथ एक फेशियल का वीडियो शेयर करने वाली हूँ। आज मैंने यूज़ किया है जोविस का anti pigmentation and anti blemish facial kit. इसमें रहते हैं फाइव स्टेप्स। मेरी जो क्लाइंट थी इनके फेस पे काफ़ी पिगमेंटेशन था और बहुत ज़्यादा जो झाइयाँ होती हैं वो हो गए थे, तो इनके लिए ये वाला जो फेशियल है वो काफ़ी अच्छा है। आपके क्लाइंट की अगर स्किन इस टाइप की है तो आप ये वाला फेशियल उन्हें दे सकते हैं। तो सबसे पहला स्टेप होता है क्लींजिंग करने का। मैंने ले लिया है क्लींजर और इस तरीके से सबसे पहले फेस पे उसे अच्छे से फैला लिया है और हल्का हल्का मसाज स्टार्ट किया है। आपको नीचे से ऊपर की तरफ क्लींजिंग करनी है। आप देख सकते हैं मैं जिस तरीके से कर रही हूँ। पहले आपको चिन एरिया पे अच्छे से इस तरीके से हल्का हल्का मसाज करना है। अगर आपका जो क्रीम है वो ड्राई हो रहा है तो आप रोज़ वाटर ले सकते हैं या फिर आप टोनर यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं मैं माउथ के आसपास क्लींजिंग कर रही हूँ। अब नोज़ पे कर रही हूँ। हल्के हल्के हाथों से आपको करना है। मैंने वीडियो की स्पीड थोड़ी सी बढ़ाई हुई है, नहीं तो वीडियो लंबा हो जाता। तो आपको हल्के हल्के हाथों से करना है और बहुत ज़्यादा स्पीड में नहीं करना है। तो बस क्लींजिंग आपको अच्छे से कर लेनी है। आप देख सकते हैं स्टेप्स को आप ध्यान से देखिएगा क्योंकि मैंने बहुत सिंपल वे में बताया है। और अगर आप वीडियो को लास्ट तक अच्छे से देखेंगे, समझ के देखेंगे तो आप फेशियल करना बहुत आसानी से सीख जाएंगे। तो आपको इस तरीके से फोरहेड पे भी अच्छे से क्लींजिंग करनी है। देखिए किस तरीके से मैं हल्के हल्के हाथों से स्टेप्स दे रही हूँ, आपको ध्यान से देखना है। नीचे से ऊपर की तरफ इस तरीके से आपको क्लींजिंग करनी है। नेक एरिया को बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है, नहीं तो ऐसा लगेगा कि फेस पे आपने अच्छे से सफाई कर ली लेकिन नेक एरिया को छोड़ दिया है और वो बिल्कुल भी सही नहीं लगता है। तो प्रॉपर वे में फेशियल करना है, अच्छे से आपको करना है, इस तरीके से मसाज करना है। आप देख सकते हैं चीक्स एरिया पे बिल्कुल हल्का हल्का मसाज करना है, बहुत ज़्यादा प्रेशर नहीं देना है। आइज़ के पास भी आपको इस तरीके से फिंगर्स को राउंड करते हुए क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज आपको करते जाना है। क्लींजिंग करने से क्या होता है? क्लींजिंग करने से फेस की अच्छे से सफाई हो जाती है। अगर आपके क्लाइंट makeup करके आए हुए हों या फिर आ, बाहर से आते हैं तो डस्ट हो जाता है, पोल्यूशन होता है, तो इस वजह से फेस पे वो सारी चीज़ें चिपक जाती हैं। तो क्लींजिंग करने से फेस अच्छे से साफ़ हो जाता है और उसके बाद आप जो भी स्टेप्स करते हैं उसका रिज़ल्ट काफ़ी अच्छा आता है। नेक्स्ट हम करते हैं स्क्रबिंग।
तो इस तरीके से मैंने देखिए पहले अच्छे से स्क्रब को फैला लिया है और फिर हल्के हल्के हाथों से स्क्रबिंग में स्टार्ट करूँगी। अगर ड्राई लगे तो आप रोज़ वाटर या फिर आप टोनर यूज़ कर सकते हैं। कभी भी ड्राई मसाज नहीं दीजिए, मतलब अगर क्रीम ड्राई हो रही है, स्क्रब ड्राई हो रहा है तो आपको आ, उसे हल्का सा वेट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, नहीं तो रैशेज़ आ जाएंगे। तो हल्के से इस तरीके से आपको स्क्रबिंग करना है। क्लींजिंग, स्क्रबिंग बहुत ज़्यादा देर तक नहीं करना है, नहीं तो प्रॉब्लम हो सकती है। अब देखिए इस तरीके से माउथ के आसपास अच्छे से स्क्रबिंग करना है। नोज़ में बहुत ज़्यादा ब्लैक हेड, वाइट हेड्स की प्रॉब्लम होती है तो वहाँ अच्छे से स्क्रब आप कर लीजिए। इनके वैसे कोई दिक्कत नहीं थी तो मैंने इनके ब्लैक हेड्स वगैरह रिमूव भी नहीं किए थे। अगर आपके क्लाइंट को ब्लैक हेड्स, वाइट हेड्स या ऐसी कोई समस्या ना हो तो आप कोई भी टूल यूज़ नहीं करें। तो अब आप देख सकते हैं मैं अच्छे से इस तरीके से सर्कुलर मोशन पे आइज़ के पास करना है, बहुत ज़्यादा प्रेशर नहीं देना है। बहुत ही सेंसिटिव एरिया होता है आइज़, तो हल्के हल्के हाथों से आप स्क्रबिंग कर सकते हैं। अब मैं फोरहेड पे कर रही हूँ। तो अच्छे से स्क्रब करना क्यों ज़रूरी है? स्क्रब करने से फेस एक्सफोलिएट हो जाता है, जो डेड सेल्स होते हैं वो रिमूव होते हैं, आपकी जो स्किन होती है वो ब्रीथ करने लगती है और काफ़ी ज़्यादा स्मूथ लगती है। तो स्क्रबिंग बेहद ज़रूरी है। बहुत ज़्यादा स्क्रबिंग ना करें, हल्के हाथों से करें और ज़्यादा टाइम तक ना करें। तीन से चार मिनट के अंदर ही स्क्रबिंग करें और अच्छे से करें क्योंकि स्क्रबिंग करना बेहद ज़रूरी है। तो बस हल्के हल्के हाथों से इस तरीके से आपको करते जाना है। नीचे से ऊपर की तरफ आपको हर चीज़ करनी होती है। स्क्रबिंग अच्छे से होने के बाद आप इसे एक साफ नैपकिन की हेल्प से पोंछ दें। नेक्स्ट स्टेप है वो है क्रीम एप्लीकेशन का। यहाँ पे जितने भी स्टेप्स होते हैं वो सारे के सारे अप्लाई होते हैं। तो इस एप्लीकेशन को ज़रूर देखिए, ध्यान से देखिए। तो इस तरीके से सबसे पहले मैंने क्रीम को अपने पाम पे ले लिया है और फिर इसे फैलाना है और धीरे-धीरे आपको मसाज स्टार्ट करना है। तो मैं नीचे से इस तरीके से चिन एरिया से शुरू कर रही हूँ। अब देखिए मैं क्रिस क्रॉस कर रही हूँ। इससे क्या फ़ायदा होता है, जो भी क्लाइंट के डबल चिन की प्रॉब्लम होती है ना वो सॉल्व होती है। अगर आप मसाज अच्छे से करते हैं तो बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है, ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है और फेस पे काफ़ी ग्लो आता है। तो फेशियल एटलीस्ट मंथ में एक बार तो करवाना चाहिए। जिनकी एज ज़्यादा हो रही है उन्हें तो रेगुलर ये चीज़ करानी ही चाहिए। इससे क्या होगा, फेस पे काफ़ी टाइटनेस आ जाएगी और रिंकल्स वगैरह ख़त्म हो जाएंगे। तो फेशियल ज़रूर कराया करें, इससे कोई दिक्कत नहीं होती है। जबकि अगर आप फेशियल करवाते रहते हैं तो आपका जो फेस है उस पर ग्लो बरकरार रहता है।
तो इस तरीके से आपको हल्के हल्के हाथों से करना है। आप देख सकते हैं नीचे से ऊपर की तरफ मैं कर रही हूँ। पहले मैंने चिन एरिया पे करा, फिर मैंने माउथ के आसपास किया, उसके बाद से अब मैं इस तरीके से चीक एरिया पे कर रही हूँ। आइज़ के आसपास इस तरीके से आपको सर्कुलर मोशन में करना है। क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज इस तरीके से आपको करते जाना है हल्के हल्के हाथों से। अब देखिए आईब्रोज पे मैं हल्का सा प्रेशर दे रही हूँ और फोरहेड पे। फिर उसी स्टेप्स को आपको रिपीट करते जाना है। पहले आपको इस तरीके से चिन एरिया पे करना है और फिर ऊपर बढ़ते जाना है। अब देखिए मैं इस तरीके से अपलिफ्ट कर रही हूँ। जैसे इनकी एज जो है वो लगभग फोर्टी फोर्टी फाइव है, तो इस तरीके से आपको अपलिफ्ट करने वाले स्टेप्स ज़्यादा करने हैं। और जो टीनेजर्स होते हैं ना, उन पे आपको इस तरीके के स्टेप नहीं करने हैं, क्योंकि उनकी जो स्किन होती है वो बहुत ज़्यादा यंग होती है, उन पे अपलिफ्ट की ज़रूरत नहीं होती है, तो हम उन्हें बेसिकली क्लीन अप देते हैं। तो क्लीन अप का वीडियो मेरे चैनल पे ऑलरेडी जा चुका है, काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स है, आप उसे ज़रूर चेकआउट करिएगा। अब इस तरीके से गालों पे मैं अपलिफ्ट कर रही हूँ। अब देखिए ये जो स्टेप है ये है एट बनाने का। जैसे हम एट लिखते हैं ना, उस तरीके से आपको गालों पे करना है। नोज़ पे हल्की हल्की से मसाज करनी है। अब देखिए मैं इस तरीके से क्लॉकवाइज कर रही हूँ और फिर एंटी क्लॉकवाइज कर रही हूँ। अब मैंने आइज़ पे भी एट बनाया है, जैसे हमने गालों पे बनाया था उसी तरीके से, और फोरहेड पे इस तरीके से आपको मसाज देना है। हल्के हल्के हाथों से अपलिफ्ट करना है। बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होता है जो फेशियल होता है, ब्लड सर्कुलेशन काफ़ी बढ़ाता है। आप अपने क्लाइंट को सजेशन भी दिया करें कि आपको किस तरीके का फेशियल करवाना चाहिए, या आपकी ज़िम्मेदारी होती है, उनको तो ज़्यादा पता नहीं होता है, तो आप उन्हें अच्छे से सजेशन दे सकते हैं। अब इस तरीके से मैं नेक एरिया पे कर रही हूँ, आप देख सकते हैं। किसी भी एरिया को आपको छोड़ना नहीं है, हर एरिया को अच्छे से कवर करना है और जो भी प्रेशर पॉइंट्स होते हैं उनमें हल्का हल्का सा प्रेशर देते हुए मसाज करना है। तो देखिए अब मैं क्रिस क्रॉस कर रही हूँ। अब मैंने माउथ के आसपास किया, हल्का हल्का सा देखिए मैं दबा रही हूँ। जो भी प्रेशर पॉइंट्स रहते हैं उन्हें इस तरीके से आपको प्रेशर देना है। अब इस तरीके से अपलिफ्ट करना है। इससे जो भी गाल होते हैं जो लटके हुए रहते हैं वो धीरे धीरे सही होने लगते हैं। अब इस तरीके से क्रिस क्रॉस आपको करते जाना है। इससे जो रिंकल्स होते हैं, फाइन लाइंस होते हैं, वो रिड्यूस होते हैं। हल्के हल्के हाथों से बहुत ज़्यादा प्रेशर नहीं देना है।
अब मैं यहाँ पे पिंचिंग कर रही हूँ, इसे पिंचिंग बोलते हैं। और पिंचिंग के बाद मैं करूँगी टैपिंग। आपको इस तरीके से फिंगर्स की मूवमेंट देनी है, इसे टैपिंग बोलते हैं। ये वाले स्टेप्स हम पेडिक्योर मैनिक्योर पे भी करते हैं, तो मैनिक्योर पेडिक्योर के वीडियोस बहुत जल्द मेरे चैनल पे आने वाले हैं, तो चैनल के साथ बने रहिएगा। आपको इस तरीके से पूरे ही फेस पे और नेक पे टैपिंग करनी है। अब देखिए मैं हल्का हल्का सा मसाज करते हुए प्रेशर पॉइंट पे प्रेशर दे रही हूँ। काफ़ी ज़्यादा रिलैक्स फील होता है। इस तरीके से आईब्रोज़ को आपको ऊपर उठाना है और प्रेशर पॉइंट पे प्रेशर देना है। अब मैं फोरहेड पे कर रही हूँ। इस तरीके से चिन एरिया पे करना है। आपको इस तरीके से प्रेशर पॉइंट्स पे प्रेशर देते जाना है और हल्के हल्के से मसाज करते जाना है। बस फेशियल बहुत ज़्यादा इजी होता है, लेकिन उसमें सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट बात होती है वो है आपके मसाज की। मसाज आप जितने अच्छे से करेंगे और प्रेशर पॉइंट्स को ध्यान रखते हुए करेंगे, फेशियल का ग्लो उतना ही ज़्यादा आता है। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं मैं गालों को अपलिफ्ट कर रही हूँ। हल्का हल्का सा आपको प्रेशर देते हुए इस तरीके से मसाज करना है। नीचे से ऊपर की तरफ करना है, कोई सा भी स्टेप ऊपर से नीचे की तरफ नहीं करना है। दोस्तों, मैंने अपने चैनल पे ऐसे बहुत सारे वीडियोस डाले हैं जो आप लोगों के लिए बेनिफिशियल हो सकते हैं। मैंने और भी फेशियल के वीडियोस डाले हुए हैं, क्लीनअप के वीडियोस डाले हुए हैं, makeup से रिलेटेड वीडियोस डाले हुए हैं और हैंड पॉलिशिंग का वीडियो डाला हुआ है। बहुत सारे ऐसे वीडियोस हैं जो आप लोगों के लिए हेल्पफुल हो सकते हैं, तो चैनल को चेकआउट ज़रूर करिएगा, आपको बहुत कुछ सीखने को मिल जाएगा। आप मेरे को सजेशन भी दे सकते हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट करके कि आपको किस तरीके के वीडियोस देखना पसंद है parlour से रिलेटेड। मैं ऐसे वीडियोस बहुत जल्द आप लोगों के लिए लेकर के आऊँगी। अब आप देखिए यहाँ पे मैं फिर से उन्हीं स्टेप्स को रिपीट कर रही हूँ। आपको इसी तरीके से जो सेम स्टेप्स होते हैं उसे रिपीट करते जाना है और लगभग मसाज आपको 10 मिनट तो करना ही है। 10 मिनट से कम मसाज मत करिएगा, 10 मिनट तो मसाज आपको अच्छे से करना ही है, क्योंकि फेशियल में मेन जो होता है वो होता है आपका मसाज। तो मसाज में सबसे ज़्यादा टाइम दीजिए, अच्छे से करिए, पूरे स्टेप्स फॉलो करिए और आपका जो क्लाइंट है वो ज़रूर खुश होगा। आपका मसाज का स्टेप सही होना चाहिए और उसकी टेक्निक सही होनी चाहिए। तो फिर से इस तरीके से मैंने पहले पिंचिंग की और अब मैं टैपिंग कर रही हूँ।
आप देख सकते हैं। अब मैं प्रेशर पॉइंट पे प्रेशर दे रही हूँ। ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है, बहुत ही ज़्यादा। इस तरीके से आपको प्रेशर देना है। देख सकते हैं मैं इस तरीके से वाइब्रेट कर रही हूँ। इससे क्या होगा, आपने जो भी स्टेप्स अभी फॉलो किए हैं उसका रिज़ल्ट काफ़ी अच्छा आएगा। थोड़ा रिलैक्सेशन मिल जाता है क्योंकि हम मसाज करते रहते हैं तो ये चीज़ें चलती ही रहती हैं, तो हमें उसे हल्का सा काम करना है, थोड़ा सा रिलैक्सेशन देना भी ज़रूरी है। तो आपको इस तरीके से वाइब्रेट करना है और उसके बाद जब मसाज का स्टेप पूरा हो जाए तो आपको अच्छे से क्लीन कर देना है उसे। नेक्स्ट स्टेप है फेस पैक एप्लीकेशन का। तो फेस पैक आपको लगाना है नीचे से ऊपर की तरफ, कभी भी ऊपर से नीचे की तरफ फेस पैक ना लगाएं। आप चाहें तो फेस पैक में टोनर या फिर आप रोज़ वाटर मिक्स करके भी लगा सकते हैं, लेकिन मुझे ज़रूरत नहीं लग रही थी तो मैंने डायरेक्टली ऐसे ही लगाया। बहुत ज़्यादा पानी या बहुत ज़्यादा टोनर वगैरह भी यूज़ करना सही नहीं है, क्योंकि जो क्रीम वगैरह बनी हुई है वो उसकी ओरिजिनल फॉर्म में है और हम उसमें कुछ ना कुछ अगर एक्स्ट्रा मिला कर यूज़ कर रहे हैं तो हो सकता है कि उसकी जो ओरिजिनल एफिशिएंसी है वो कम हो जाए। तो बहुत ज़्यादा पानी या बहुत ज़्यादा टोनर वगैरह यूज़ ना करें, अगर ज़रूरत हो तभी यूज़ करें और बहुत कम क्वांटिटी में यूज़ करें। तो इस तरीके से फेस पैक को आपको नीचे से ऊपर की तरफ लगा लेना है। फेस पैक लगाने से स्किन हो जाती है टाइट और जो रिंकल्स वगैरह होते हैं वो धीरे धीरे रिड्यूस होते हैं। हमने स्क्रबिंग की, स्क्रबिंग करने से पोर्स ओपन हो जाते हैं। उसके बाद से मसाज की क्रीम एप्लीकेशन से जो भी पोर्स ओपन होते हैं उस पर क्रीम अच्छे से जाते हैं और आपकी स्किन उसे अच्छे से एब्जॉर्ब करती है। फेस पैक अप्लाई करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि इससे ओपन पोर्स जो होते हैं वो क्लोज़ हो जाते हैं और आपकी जो स्किन होती है वो बहुत ज़्यादा टाइट रहती है। जब फेस पैक अच्छे से अप्लाई हो जाए तो आप आइज़ पे इस तरीके से खीरा रख सकते हैं या फिर आप चाहे तो कॉटन में रोज़ वाटर लेके भी रख सकते हैं। जब फेस पैक सेमी ड्राई हो जाए तो इसे आपको अच्छे से क्लीन कर लेना है। तो इस तरीके से पहले टिश्यू को आप थोड़ा सा वेट कर लीजिए और पहले प्लेस करिए, उसके बाद हल्का सा थपथपाइए, फिर क्लीन करिए। एकदम से फेस पैक को क्लीन करने से रिंकल्स आ सकते हैं। तो इस तरीके से मैं पहले थपथपा ले रही हूँ हल्का सा, उसके बाद क्लीन करूँगी। फेस पैक को अच्छे से क्लीन करने के बाद लास्ट स्टेप है मॉइस्चराइज़र अप्लाई करने का। तो इस फेशियल किट में anti pigmentation and anti blemish cream दी हुई है। अगर आपके फेशियल किट्स में लास्ट स्टेप सिर्फ फेस पैक तक का है तो आप कोई सा भी अच्छी क्वालिटी का मॉइस्चराइज़र अप्लाई कर सकते हैं। इसमें दिया गया है तो मैं इसी क्रीम को अप्लाई करूँगी। तो अब आपको लास्ट में इस तरीके से क्रीम को हल्का सा मसाज करते हुए अप्लाई कर लेना है।
अगर आपके पास भी ऐसे कोई क्लाइंट आते हैं जिनके स्किन में ब्लैमिश वगैरह है तो आप ये वाला फेशियल उन्हें सजेस्ट कर सकते हैं। बहुत अच्छा फेशियल है और ये herbal facial है। जोवीज़ के जो प्रोडक्ट्स होते हैं वो काफ़ी अच्छे होते हैं। इनके बहुत सारे फेशियल के रेंज आते हैं, आप चेकआउट कर सकते हैं। मैंने जोवीज़ के कुछ प्रोडक्ट्स भी यूज़ किए हुए हैं, मुझे इनका रिज़ल्ट काफ़ी अच्छा लगा है। तो आप देख सकते हैं इनके फेस पे ग्लो बिल्कुल नज़र आ रहा है। आप भी अपने क्लाइंट को ये वाला फेशियल सजेस्ट करिए। और अगर दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, comment करना मत भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और bell button हिट कर दीजिएगा ताकि नए वीडियोस के notifications मिलते रहें।